हेलो दोस्तों, वेलकम करता हूं मैं आपको आपके अपने YouTube channel civil engineer FBH में। तो दोस्तों जो हमारी आज की वीडियो है इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं हाइड्रोस्टैटिक फोर्सेस के बारे में। तो हाइड्रोस्टैटिक फोर्सेस जो होते हैं हमारे पास, मतलब कि जो प्रेशर फोर्सेस लगते हैं फ्लूइड की वजह से, तो उनके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो इस चैप्टर में जो है ज़्यादातर सेंटर ऑफ प्रेशर से हमें जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यही एक मेन टॉपिक है जिससे हमें इस टॉपिक में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा कि सेंटर ऑफ प्रेशर जो है कुछ चीज़ों के लिए हम अगर याद रखेंगे तो हमें जो है आसानी हो जाती है आगे। तो सेंटर ऑफ प्रेशर पहले होता क्या है, मैं आपको यहाँ पर बताऊं कि अगर हमारे पास एक स्टैटिक फ्लूइड है, ये हमारे पास एक स्टैटिक फ्लूइड है और इस पे हमने कोई जो है बॉडी इमर्स की हुई है, तो हमें पता है कि जो हमारा प्रेशर है इस बॉडी का सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो है आपको पता है वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो है वो यहाँ पर होगा, बीच में होगा। तो अगर हम टॉप से डिस्टेंस देखेंगे तो उस डिस्टेंस को हम क्या कहते हैं, एक्स बार कहेंगे उस डिस्टेंस को, जो कि हमारे पास टॉप ऑफ सरफेस से सेंटर ऑफ ग्रेविटी तक जो है हमारे पास डिस्टेंस होगा। तो अब आ जाते हैं हमारे पास, क्योंकि हमारे पास ये सरफेस है, सरफेस के ऊपर मैंने आपको प्रेशर जो है, प्रेशर जो है वो बताया हुआ है, वो होता है हमारे पास रो जी एच के इक्वल। मतलब कि जितना ज़्यादा हाइट जो है हमारा इंक्रीज होगा उतना हमारा प्रेशर जो है वो इंक्रीज होगा। हाइट इंक्रीज होगी हमारे पास तो प्रेशर भी इंक्रीज होगी। अब अगर हमारे पास ये सरफेस है तो यहाँ पर कुछ कम प्रेशर लगेगा, यहाँ पर ज़्यादा प्रेशर लगेगा, इस हाइट पर ज़्यादा प्रेशर लगेगा और इस हाइट पर ज़्यादा प्रेशर लगेगा। तो अगर हम अब देखेंगे, आपको पता ही है सेंटर ऑफ ग्रेविटी हम क्या किसे कहते हैं, जहाँ पर हम बोलते हैं कि हमारा जो है टोटल मास जो है एग्जिस्ट कर रहा होगा, लेकिन प्रेशर जो है यहाँ पर कम लग रहा है, यहाँ पर कम लग रहा है, यहाँ पर ज़्यादा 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 और ज़्यादा लग रहा है। तो प्रेशर के लिए भी हम एक पॉइंट देखते हैं जहाँ पर हम मान के चलते हैं कि हमारा सारा प्रेशर जो है वो किसी एक पॉइंट पे एग्जिस्ट लग रहा होगा। तो वो कहाँ पर होगा, वो ऑब्वियसली जो है सेंटर ऑफ ग्रेविटी से नीचे होगा। क्यों सेंटर ऑफ ग्रेविटी से नीचे होगा? इसलिए होगा क्योंकि यहाँ पर कम प्रेशर लग रहा है और जितना हम ज़्यादा नीचे जा रहे हैं तो उतना प्रेशर ज़्यादा लग रहा होगा। तो अगर हमें सेंटर ऑफ प्रेशर निकालना होगा वो कुछ जो है नीचे की तरफ लग रहा होगा, क्योंकि यहाँ इस डायरेक्शन से ज़्यादा प्रेशर लग रहा है। तो इसीलिए जो है सेंटर ऑफ प्रेशर जो है वो कुछ नीचे ही होगा सेंटर ऑफ ग्रेविटी से। तो उसका हम देखते हैं, फॉर एग्जांपल ये हमारे पास है सेंटर ऑफ प्रेशर, इसकी हाइट हम एच मान के चलते हैं। तो एच जब हम मान के चलते हैं तो ये एच के लिए आपको फार्मूला याद रखना है। जनरली जो है इस ये जो टॉपिक है हमारे पास इसी से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो एच के लिए ये जो सेंटर ऑफ प्रेशर हमें निकालना होता है, इसके लिए फार्मूला होता है हमारे पास, इसकी डेरिवेशन पे हम यहाँ पर नहीं जाएँगे। तो ये होता है हमारे पास X bar plus I G sine square theta, sine square theta divide by A X bar, A X bar. तो ये होता है हमारे पास सेंटर ऑफ प्रेशर के लिए सेंटर ऑफ प्रेशर निकालने का फार्मूला। तो ये होता है हमारे पास सेंटर ऑफ प्रेशर निकालने का फार्मूला। एक्स क्या है यहाँ पर, तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी की जो हाइट है वो टॉप से कितनी है, और आई जी हमारे पास क्या है, आई जी है हमारे पास moment of inertia of this जो हमारे पास बॉडी है इसकी मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या है, साइन स्क्वायर थीटा क्या है, मतलब कि ये जो है अगर हम इसकी एक्सीज ड्रा करेंगे तो एक्सीज वाटर सरफेस के साथ कुछ जो है एंगल बना रही होगी। ये अगर बॉडी है, ये बॉडी की एक्सीज है, वो यहाँ पर कुछ एंगल बना रही होगी थीटा, तो वो थीटा होता है हमारे पास। और ए क्या होता है हमारे पास, बॉडी का जो एरिया है वो होता है, और एक्स बार जो है, एक्स बार आपको पता ही है सेंटर ऑफ ग्रेविटी से जो है top of surface of water के साथ हमारे पास डिस्टेंस क्या होती है। तो ये हो-, होता है हमारे पास डिफरेंट बॉडीज के लिए डिफरेंट निकल के आ जाता है। तो यहाँ पर अगर हमारे पास एक बॉडी है वो अगर कंप्लीटली सबमर्जेड भी होगी, मतलब कि हमारी बॉडी अगर यहाँ पर है और ये वाटर सरफेस यहाँ पर है, तो भी हमें जो है डिस्टेंस ये निकालना होता है। ये हमारे पास एक्स बार आ जाएगा और सेंटर ऑफ प्रेशर कुछ यहाँ पर होगा, तो सेंटर ऑफ प्रेशर के लिए एच हमें निकालना होता है। तो हमें जो है अगर सबमर्जेड बॉडी होगी उसके लिए जो है हमें निकालना पड़ता है, लेकिन कुछ बॉडीज अगर ऐसी होगी हमारे पास जो कि हमारे पास सरफेस के साथ अटैच्ड होगी, उनके लिए कुछ फार्मूले जो है हमारे पास कैलकुलेट किए हुए होते हैं, उन्हीं से जनरली हमें क्वेश्चन पूछा जाता है। तो पहले हम क्या, क्या देखेंगे, यहाँ पर मैंने ये आपको दिखा दिया है, अगर हमारे पास बॉडी है तो यहाँ पर हमारा सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगा और हमारे, हमारे पास यहाँ जो है सेंटर ऑफ प्रेशर आ जाएगा। तो सेंटर ऑफ प्रेशर क्या होता है पहले डेफिनेशन देखते हैं। Centre of pressure is defined as the point of application of the total pressure on the surface, मतलब कि टोटल प्रेशर जो एग्जर्ट हो रहा है तो उसका जो पॉइंट हम निकालते हैं उसे हम सेंटर ऑफ प्रेशर कहते हैं। Centre of pressure is below the centre of gravity. तो हमेशा आपको याद रखना है, ये भी पॉइंट पूछा जा सकता है कि सेंटर ऑफ प्रेशर जो होता है वो हमेशा सेंटर ऑफ ग्रेविटी से नीचे ही होता है। Distance of centre of pressure from the free surface of liquid is independent of the density of liquid.
तो ये सेंटर ऑफ प्रेशर जो है वो डेंसिटी से इंडिपेंडेंट होता है, लिक्विड की डेंसिटी क्या है उससे इंडिपेंडेंट होता है। तो फार्मूला आपको मैंने बता दिया है, एच जो है centre of pressure is equal to X bar, X bar plus I G sine square theta upon A X bar. तो ए है क्या, area of surface touching the fluid, B into D के इक्वल आ जाएगा हमारे पास। अगर ये हमारे पास बॉडी की टॉप सरफेस है, बी इंटू डी हमारे पास एरिया आ जाएगा। आई जी आ जाएगा moment of inertia about the centroidal axis, मतलब कि सेंट्रॉइडल एक्सीज के अलोंग जो है हमारे पास मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या आ जाएगा। एक्स बार है हमारे पास vertical distance of centre of gravity from the free surface, तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी से फ्री सरफेस तक डिस्टेंस कितना है हमारे पास। आई जी जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर हमारे पास एक रेक्टेंगुलर, अ, जो है हमारे पास सरफेस है, इसके लिए I G B D cube by twelve होती है, ये आपको पता ही है। और अगर हमारे पास एक सर्कुलर है, सर्कुलर के लिए आई जी की वैल्यू जो है pi D raised power four divide by sixty four होता है। और अगर हमारे, हमारे पास एक ट्रायंगुलर जो है सरफेस है जिसको हमने सबमर्ज किया हुआ है, तो उसके लिए क्या होता है, ये होता है हमारे पास बी और ये होती है हमारे पास हाइट। तो क्या होता है हमारे पास B H cube upon thirty six. ये तो आपको पता ही हो गया, अगर आपको पता नहीं है तो ये चीज़ें आपको याद करनी पड़ेगी, तभी आप जो है किसी भी सरफेस का जो है सेंटर ऑफ प्रेशर निकाल सकते हैं। तो ये जो है हमारे पास ये जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है डिफरेंट सरफेस के लिए, ये आपको पता होने चाहिए। तो अब आ जाते हैं हमारे पास डिफरेंट केसेस आ जाते हैं हमारे पास। एक तो होता है कि अगर हमारे पास बॉडी जो है वो हॉरिजॉन्टल है, अगर हमारे पास बॉडी जो है वो हॉरिजॉन्टल है, मतलब कि इसमें प्रेशर यहाँ पर भी सेम लग रहा होगा, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, तो हाइट क्योंकि सेम है तो प्रेशर हमारा सेम ही होगा। तो अगर हम देखेंगे कि फोर्स इस बॉडी पे कितना लग रहा है, तो वो होता है weight density into area into H. तो वेट डेंसिटी आपको पता ही है rho G A into H. तो आपको ये याद रखना है हमेशा फोर्स जो होता है वो होता है weight density into area into H. Weight density किसका, वेट डेंसिटी जो हमारे पास बॉडी है उसका वेट डेंसिटी इंटू एरिया जो है उसका एरिया, और एच जो है हमारे पास हाइट किसकी, जो हमारे पास हाइट है किस डिस्टेंस पे हमने जो है रखा हुआ है, किस हाइट पे रखा हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेंटर ऑफ प्रेशर जो है सेंटर ऑफ ग्रेविटी के इक्वल ही होगा, क्योंकि यहाँ पर ही सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी होगा और यहाँ पर भी हमारा सेंटर ऑफ प्रेशर भी होगा। तो इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास वर्टिकल पोजीशन। अगर हमारे पास वर्टिकल पोजीशन में एक बॉडी हमारे पास रखी हुई है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने वर्टिकल पोजीशन पे बॉडी को रखा हुआ है, तो उसके लिए भी हमारे पास फोर्स की, फोर्स की वैल्यू जो आ जाएगी weight density into area into H. H क्या है हमारे पास सेंटर ऑफ प्रेशर। तो सेंटर ऑफ प्रेशर जो है यहाँ पर एंगल, क्योंकि एंगल हमारे पास जीरो होगा।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो वेट डेंसिटी हमारे पास अगर सेंटर ऑफ प्रेशर देखेंगे तो वो आ जाएगा X bar plus I G divide by A X bar. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो साइन स्क्वायर थीटा क्यों नहीं लिखा हमने, तो साइन स्क्वायर थीटा जो यहाँ पर आप थीटा देखेंगे तो थीटा की वैल्यू जो है वो किसके बराबर आ जाएगी, वो आ जाएगी 90 के बराबर, क्योंकि हमारे पास जो एंगल है जब वर्टिकल होगा हमारे पास तो वर्टिकल ऐसे सरफेस आ जाएगा, तो ये एंगल जो है हमारे पास थीटा आ जाएगा 90 डिग्री के इक्वल, तो साइन 90 जो हमारे पास होता है वो 1 के इक्वल होता है। तो इसीलिए फार्मूला जो आ जाएगा वर्टिकल सरफेस के लिए वो आ जाएगा I G divide by A X bar. तो ये भी बहुत बार पूछा गया है कि हमारे पास वर्टिकल के लिए जो है सेंटर ऑफ प्रेशर का फार्मूला क्या आ जाता है, तो वो आ जाता है X bar plus I G divide by A X bar. तो अब आ जाते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट है किसी भी इंक्लिनेशन पे दिया हुआ है, तो इंक्लिनेशन के लिए हमारे पास फोर्स जो है वो आ जाएगा weight density into area into H. Force जो है हमारे पास हर एक केस के लिए सेम ही होगा, लेकिन यहाँ पर जो है सेंटर ऑफ प्रेशर जो आ जाएगा वो जनरल फार्मूला आ जाएगा जो हमें पता ही है। तो वर्टिकल के लिए, जनरल के लिए ये, किसी भी इंक्लिनेशन के लिए, और अगर वर्टिकल है तो ये, और अगर हमारे पास हॉरिजॉन्टल है तो सेंटर ऑफ प्रेशर जो है सेंटर ऑफ ग्रेविटी की हाइट के इक्वल ही होगा। तो नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे पास जो मैं अभी बता रहा था आपको कि आपको सेंटर ऑफ प्रेशर जो है वो कुछ सरफेस का याद भी रखना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पर आप कैलकुलेट अगर करने बैठेंगे जो एग्जाम्स होते हैं तो वहाँ पर थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है और जल्दी जल्दी में हम गलत गलती भी कर सकते हैं। तो हमारे पास अगर रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगुलर सरफेस है, रेक्टेंगुलर सरफेस है और वो टॉप सरफेस के साथ ही दिया हुआ है, ये आपको याद रखना है कि ये इसका जो टॉप सरफेस है वो किसके साथ होना चाहिए, वो लिक्विड के टॉप सरफेस के साथ होना चाहिए। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, इसका अगर देखेंगे इसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी यहाँ पर होगा कहीं पर, तो अगर हम एक्स बार की वैल्यू देखेंगे वो आ जाएगा एच बाई टू, अगर ये हमारे पास एच है, और अगर हमें एच निकालना है, कौन सा एच, अगर हमें सेंटर ऑफ प्रेशर का एच निकालना है, एच स्टार इसको रखेंगे यहाँ पर, तो ये होता है टू एच बाई थ्री। तो यहाँ पर जो है सेंटर ऑफ ग्रेविटी के लिए ग्रेविटी दिया हुआ है और सेंटर ऑफ प्रेशर दिया हुआ है। सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो है रेक्टेंगुलर के लिए H by two, two H by three. अब आ जाते हैं यहाँ, ट्रायंगल जो है अगर उसका एपेक्स अपवर्ड्स है तो एपेक्स जो है सरफेस के साथ दिया हुआ है, तो ये आ जाएगा two H by three, three H by four. ऐसे दे, देख सकते हैं। अगर आप इसी सीक्वेंस में याद रखेंगे तो थोड़ा बहुत आसानी होगी। H by two, two H by three, अब आ जाते हैं two H by three, three H by four, ऐसे हम इंक्रीज कर रहे हैं, two H by three, three H by four, H by two, two H by three, two H by two H by three, three H by four. और अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो अगर हम इस साइड से देखेंगे तो हमारा सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो है एच बाई थ्री पे होगा, ये आपको पता ही है। और अगर हम सेंटर ऑफ प्रेशर कैलकुलेट करेंगे तो एच बाई टू के इक्वल आ जाएगा। और अगर हम देखेंगे सर्कुलर के लिए, सर्कुलर का जो टॉप सरफेस है वो इसके साथ कोइंसाइड कर रहा है तो उसके लिए आर होता है और फाइव बाई फोर आर होता है हमारे पास सेंटर ऑफ प्रेशर। और अगर हम देखेंगे हमारे पास एक सेमी सर्कुलर है यहाँ पर, तो सेमी सर्कुलर के लिए हमारे पास जो है four R by three pi होता है। और अगर हम देखेंगे सेंटर ऑफ प्रेशर किसके बराबर आ जाएगा, three pi R divide by sixteen के इक्वल आ जाएगा। तो ये है डिफरेंट सरफेस के लिए जिनको आ-, जिनके लिए आपको याद रखना पड़ेगा, जो डायरेक्टली एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो ये अगर आप याद करना चाहेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, याद कर सकते हैं। इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास कर्व्ड सरफेस जो है, कर्व्ड सरफेस पे जो फोर्सेस लग रहे होते हैं तो वो हम कैसे निकालते हैं। तो कर्व्ड सरफेस के लिए आपको क्या करना होता है, तो आपके पास ये कर्व्ड सरफेस है, ये कर्व्ड सरफेस है, तो यहाँ पर एक तो हॉरिजॉन्टल फोर्स आ जाएगा, एक आ जाएगा आपके पास वर्टिकल फोर्स। तो हॉरिजॉन्टल फोर्स किसकी वजह से आ जाएगा, ये प्रेशर की वजह से आ जाएगा, हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर की वजह से आ जाएगा। आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर नेट हॉरिजॉन्टल एरिया निकालना है। तो नेट हॉरिजॉन्टल एरिया जब हम निकालेंगे तो इस पे कितना प्रेशर एक्ट कर रहा है, और यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो ये हमें जो है वर्टिकल एरिया निकालना है कि यहाँ पर कितना एरिया लग रहा होगा, और वो जो है वेट की वजह से लग रहा होगा। तो ये दो वैल्यूज हमें निकालनी होती है, एक तो हॉरिजॉन्टल फोर्स निकालना होता है और एक वर्टिकल फोर्स निकालना होता है। तो अगर हम रिजल्टेंट फोर्स निकालेंगे तो रिजल्टेंट फोर्स किसके इक्वल आ जाता है, वो आ जाता है F horizontal square plus F vertical square. तो ये आ जाता है हमारे पास रिजल्टेंट फोर्स। और अगर हमें टेन थीटा निकालना होता है कि किस एंगल पे जो है फोर्स एक्ट करेगा, तो वो होता है F vertical upon F horizontal. तो ये चीज़ें आपको पता ही होगी, वैसे तो एग्जाम में ज़्यादा कुछ इसमें से नहीं पूछा जा सकता है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट जो है हमारे पास pressure due to the fluid. तो pressure due to the fluid, अगर हमारे पास एक फ्लूइड रेस्ट में है तो उस वक्त प्रेशर जो है वो होता है P is equal to rho G H. तो ये है हमारे पास प्रेशर के लिए फार्मूला। अब आ जाते हैं हमारे पास, अगर हम इस फ्लूइड को जो है एक्सेलरेट कर रहे हैं डाउनवर्ड्स, डाउनवर्ड्स अगर हम एक्सेलरेट कर रहे हैं तो हमारा प्रेशर जो है वो डिक्रीज हो जाएगा। जब हम नीचे की तरफ इसको एक्सेलरेट कर रहे हैं ए जेड से, तो हमारा प्रेशर जो है यहाँ पर डिक्रीज हो जाएगा। डिक्रीज कैसे होगा, P is equal to rho G H ऐसे ही आ जाएगा, वन माइनस ए जेड, ये जो एक्सेलरेशन दी हुई है A Z divide by G, तो ये आ जाएगा हमारे पास expression प्रेशर निकालने का, अगर हम डाउनवर्ड एक्सेलरेशन दे रहे हैं। तो अब अब अगर हम अपवर्ड एक्सेलरेशन दे रहे हैं, ए जेड जो है अपवर्ड एक्सेलरेशन दे रहे हैं, तो हमारे पास प्रेशर जो आ जाएगा वो आ जाएगा rho g h one plus A Z by g. मतलब कि अगर हम अपवर्ड एक्सेलरेशन दे रहे हैं तो हमारा प्रेशर जो है वो इंक्रीज हो जाएगा one plus A Z divide by g. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर हम रेस्ट पे है तो प्रेशर आ जाएगा रो जी एच, और अगर हमारे पास डाउनवर्ड एक्सेलरेशन है तो rho g h one minus A by g, और अगर हमारे पास upward with constant acceleration, upward acceleration A Z दे रहे हैं कांस्टेंट एक्सेलरेशन, तो हमारे पास प्रेशर जो है वो इंक्रीज हो जाएगा rho g h one plus A by g के इक्वल। अब आ जाते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है हमारे पास अगर हम एक्सेलरेशन जो है एक्स डायरेक्शन में दे रहे हैं तो इसके बारे में ये क्वेश्चन पूछा जाता है क्या अगर हम एक्सेलरेशन जो है इन एक्स डायरेक्शन में दे रहे हैं तो हमारे पास ये जो सरफेस है, अगर हमारे पास यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा, ये हमारे पास फॉर एग्जांपल फ्लूइड है, तो फ्लूइड यहाँ तक भरा हुआ है फॉर एग्जांपल, तो ये हमारे पास रेस्ट में है। अब अगर हम एक्सेलरेशन दे रहे हैं एक्स डायरेक्शन में, हम ऐसे एक्सेलरेशन दे रहे हैं, तो हमारा ये जो फ्लूइड है ये फ्लूइड क्या करेगा, ये फ्लूइड जो है इस साइड से नीचा नीचे चला जाएगा और इस साइड से पीछे वाली साइड से ऊपर चला जाएगा जब हमारे पास एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में होगा। तो हमारे पास ये जो एंगल जो है ये थीटा एंगल बनेगा। तो ये थीटा एंगल हमें निकाल अगर निकालना है तो ये थीटा एंगल कितना बनेगा, टेन थीटा हम निकालते हैं A X by g, A X by g के इक्वल आ जाता है हमारे पास ये angle tan theta. Tan theta किसके बराबर आ जाएगा, ए एक्स अपॉन जी। तो ये आपको पता होनी चाहिए। तो एक बार ये क्वेश्चन पूछा गया था कि अगर हमारे पास ए एक्स एक्स डायरेक्शन में एक्सेलरेशन जो कर दे रहे हैं वो अगर जी के इक्वल आ जाएगा तो जो सरफेस है वो कितना एंगल बनाएगा, तो वो सरफेस कितना एंगल बनाएगा, tan theta is equal to A x अगर जी के बराबर है तो हम जी बाई जी लिखेंगे, जी बाई जी वन के इक्वल आ जाएगा, तो टेन थीटा अगर वन आ जाएगा, टेन थीटा किस टाइम पे वन होता है, जब थीटा हमारे पास 45 डिग्री होता है, तो ये उस वक्त थीटा जो है उसकी वैल्यू जो है 45 डिग्री होगी जब हमारे पास जो है एक्सेलरेशन अगर हम दे रहे हैं, अगर हम उतना एक्सेलरेशन दे रहे हैं जितना कि हमारे पास एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है, तो उसके केस में थीटा जो है वो 45 डिग्री बनेगा, ये वाला एंगल जो है वो 45 डिग्री बनेगा। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए हमारे channel civil engineer FBH को। Thank you दोस्तों, thank you for watching the. तो दोस्तों यहाँ पर मैं कुछ ऑब्जेक्ट क्वेश्चंस आपके लिए लेके आया हूँ। The vertical depth of the center of pressure H bar for the inclined plane surface below the free surface of the liquid is. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो इन यहाँ पर ये जो इक्वेशंस दी हुई है इन चारों में से आपको ये बताना है कि हमारे पास जो है इन में से ये जो इन चारों इक्वेशंस में से सेंटर ऑफ प्रेशर के लिए हमारे पास इक्वेशन कौन सी होती है। तो सेंटर ऑफ प्रेशर के लिए अभी मैंने आपको पढ़ा है कि सेंटर ऑफ प्रेशर के लिए इक्वेशन क्या होती है, ये वाली इक्वेशन जो है सेंटर ऑफ प्रेशर के लिए होती है हमारे पास। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो हमारा सी पार्ट आ जाएगा। तो अब आ जाते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारे पास, नेक्स्ट क्वेश्चन जो मैंने लिया हुआ है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं a racing car has the fuel tank which is partially filled, मतलब क्या हमारे पास फ्यूल टैंक है जो पार्शियली फिल्ड है। The car gets into the motion in the horizontal direction at uniform acceleration equal to g, मतलब ये मैंने अभी जो आपको बताया कि A is equal to g का जो हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन वाला जो मैंने आपको पार्ट पढ़ाया था, तो यहाँ पर मैंने आपको टेन थीटा बताया था वहाँ पर कि टेन थीटा जो है उसकी वैल्यू किसके बराबर होती है, ए अपॉन जी के बराबर। तो अगर ये बोल रहा है कि हॉरिजॉन्टल में एक्सेलरेशन जो हम दे रहे हैं वो जी के इक्वल दे रहे हैं, मतलब कि यहाँ पर आ जाएगा tan theta is equal to g by g, तो जी जी कैंसिल आ जाएगा हमारे पास, हमारे पास टेन थीटा की वैल्यू जो है वो किसके इक्वल आ जाएगी, वो वन के इक्वल आ जाएगी। टेन थीटा वन किस टाइम पे होता है, theta is equal to forty five degree पे होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो हमारा जो आंसर जो है वो किसके इक्वल आ जाएगा, तो हमारा आंसर जो है वो 45 के इक्वल आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा सी पार्ट जो है इसमें आंसर आ जाएगा। अब आ जाते हैं हमारे पास नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारे पास the depth of center of pressure for vertically immersed surface from the liquid surface is given by। तो हमारे पास depth of center of pressure जो है वो वर्टिकल सरफेस के लिए निकालना है। तो वर्टिकल सरफेस के लिए हमारे पास वर्टि जो हमारे पास प्रेशर होता है सेंटर ऑफ प्रेशर, उसके लिए आपको मैंने बताया हुआ है। तो उसके लिए क्या होता है, साइन स्क्वायर थीटा जो है उसकी वैल्यू वन आ जाती है। जो हमारे पास साइन स्क्वायर थीटा है, मतलब कि साइन थीटा वो नाइन थीटा जो है 90 डिग्री होता है। थीटा जब 90 डिग्री होगा तो हमारे पास साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू जो है वो वन के इक्वल आ जाएगी। तो यहाँ पर हमारे पास आंसर जो है वो ये वाला आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ये जो है सेम टू सेम इक्वेशन है, एक्स बार, सॉरी ये वाला नहीं है, ये वाला नहीं है, ये वाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं x bar plus I g sine square theta divide by a x bar के इक्वल होता है। तो यहाँ पर I g sine square theta की वैल्यू जो है वो वन पुट करेंगे जब हमारा सरफेस जो है वर्टिकली होता है। तो मैंने जो अभी आपको बताया तो वो ये जो है सेम टू सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये जो आप देख सकते हैं vertical triangle gate has one side as free surface with vertex downwards. तो वर्टेक्स हमारा डाउनवर्ड्स है, तो उस केस में हमारे पास जो है हमें निकालना है कि depth of centre of pressure क्या होगा। तो मैंने कुछ वैल्यू जो है आपको याद करने के लिए बताई हुई थी। तो जो वैल्यू आपको मैंने याद करने के लिए बताई हुई थी, जब मैंने आपको बताया था कि वर्टेक्स डाउनवर्ड्स जो होगा उसके लिए सेंटर ऑफ प्रेशर जो है एच बाई टू होता है।
तो यहाँ पर आपको याद ही होगा, जो हमारे पास वर्टेक्स डाउनवर्ड्स के लिए होता है तो उसके लिए सेंटर ऑफ प्रेशर जो है वो एच बाई टू होता है। तो ये हमारे पास आंसर आ जाएगा सी पार्ट, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये कुछ क्वेश्चन थे, मैंने आपको ये बताने की कोशिश की कि कैसे टाइप के क्वेश्चन जो है हमारे पास पूछे जाते हैं। तो यही कुछ क्वेश्चन है, ऐसे ही क्वेश्चंस हमारे पास बन जाते हैं हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर से। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Civil Engineer FBH को। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching the video.